मस्ती के दिन हैं चलो जूमें और गाएं हो सारे जो मिल जाएं तो बोलो फिर क्या होगा महब जान मांगे कभी इंकार ना हो हमारी जीत में भी किसी की हार ना हो सारे जमाने में एक हम में एक तुम में तुम के मस्ती के दिन हैं चलो जूमें और गाएं हो हम जान में चलो जूमें हो के आख माडू बें, बोला को चान्दी को छुले, ले सादा को चाहाणू बें, हो सुले ग्यार, ये तेरा प्यार, हो सुले ग्यार, ये तेरा प्यार, करे है जुनता मुझे हर बार के मस्ती के दिन है, चलो घूमें और काएं, साने जो मिल जाए तो फोलो फिर क्या हो हम इंकार ना हो, हमारी जीत में भी, उसी की हाद ना हो, साने जमाने में, एक हम में, एक दुम में ता के मस्ती के दिन है, चलो घूमें और काएं आपकी थाउजन वाट की जो स्माइल है, वैसी थाउजन वाट की ये परफॉर्मेंस थी, ए हुज रांड उप्लाउस पर मौमाँच सुहेच और अब टेकनिकल गुफ्तुकों की लिए चलते हैं जजस के तरफ, Ali Azmat, what do you think? It's brilliant. अब अच्छा बात ये, और अच्छी बात ये, और अच्छी बात ये इसका, के ये आता है, एक बड़ी सी स्माइल के साथ आता है, जब अच्छान लगादी है, उसने तो चार चान लगादी है, So very good, very good. Thank you so much, sir. मेरी जगा तो आज इतनी सीटियां बजी हैं जिसकी कोई हद नहीं है, सारे हॉल ने सीटिय बजाई है, अरे पठन्वा तो कमाल कर गया आज हैं, Thank you so much. But you sang so well and mazika. Thank you so much. जी, अधिका. इसने गाना बहुत अच्छा से लग किया है, और आज इसने इतना मस्त हो के इतना मज़ें हैं, और आज एक्शन्स के अंदर जो है, वो सुर्भी संबले संबले से मुझे सुनाई दे रहे थे, कुछ-कुछ जगों पे जहां पे मैं आपको क्रिटिसाइज करती हूँ, मुझे आज लगा कि जैसे आपने वाकि इस चीज़ को प्रैक्टिकली प्रूफ करके दिखाया है, कि आपने क्रिटिसिजम को पॉजिटिव लिया है, और उसमें आप फुल आज एक्शन में थे, और आपने अपने सुरों को भी कंट्रोल किया था, कुछ-कुछ जगों पे हलका भुलका थोड़ा बहुत सुर्का मसला हो रहा था, लेकिन मैं हमेशा शुयब आपके बरे में कहती हूँ, क्योंकि आप बहुत आपकी खुबसूरत आवाज है, आप बहुत अच्छे रिकॉर्डिंग आर्टिस्ट भी बनोगे, और फ्यूचर में आपको बड़ा मज़ा एगा, कि आपकी आलबम्स आएंगी, लोग बड़ा एंजॉय करेंगे, और आप जब इस एनरजी के साथ, लोगों के सामने परफॉर्म करेंगे, तो ऐसी ही सीटियां बजेंगी, और ऐसा ही कुछ होगा, लेकिन सिर्फ पाकसान आइडल के इस प्लाटफॉर्म के ओपर, सुरों की बात इसलिए होती है, कि हम लोगों को यहां पर इसी लिए जज्ज्मन के बिठाया है, एंग सुरों को जज्ज करें, ठीका ना? बट यह के, I love you and I love your performance. Thank you so much, I love you too. Shoaib, बहुत कम लोगों के साथ ऐसा होता है, बलके बहुत रेर, बलके होता ही नहीं है, कि आपने, अली जफर का गाना गाया, उन्होंने आपको स्टैंडिंग ओवेशन दी. अली. अच्छा, इसकी बज़ा थी, बज़ा बड़ी सिंपल सी है, मुझे जो पॉजिटिव एरिट्व लोग होते हैं, जिनकी इने बिशिन्स कोई नहीं होती, अच्छा लगते हैं, जो अच्छी पॉजिटिव सिर्ट से आते हैं, स्टेज पर अगर उन्हें का, तो अड़ी, बस मैं तो गाना काने लगाँ, और मैं एंजॉई करना चाहता हूं, तो मुझे अच्छा लगता है, पॉजिटिव एरिट्व एरिट्व, स्माइल करते हूए आप आएं, आपने कहाँ आप पता नहीं जीतूँगा, नहीं जीतूँगा, जो भी है, आलाह करे आप लोग सब भी वहार तैलेंटिव, तो बेस सिंगर में विन, लेकिन आपने उससे उस मॉमेंट को इंजॉई किया, जो आपके बस मॉमेंट था, जो कि मुझे बहुत अच्छा, जहां तक देखें, गाना कोई भी परफेक्ट नहीं होता, मैंने खुद बड़े बेसुरे गाने कॉंसेट्स किये हुए, हम सबने आइम शूर किये होंगे, तो कोई सिंगर परफेक्ट एसस नहीं होता, लेकिन उसके बावजूद आपका गाना भी मुझे ठीक लगा, एक नोट आपने जो था ना, अच्छा कई दफा लोग समझते हैं, कि मुर्कियां और जगें लेनी ये ज़्यादा मुश्किल होती है, कई दफा सीधा सुड लगाना बड़ा मुश्किल होता है, आपने जिन्दा का जो सुड़ तो ना, करे है जिन्दा, वो इतना ब्राक करके सॉलिड फॉर फॉर्टी पे सुरीरा लगाया, कि मैं एकदम इस तरह हुआ, तो गाने के इतवार से भी मुझे ठीक लगा, पुफार्मवन्स के इतवार से बहुत अच्छा लगा, और स्टेज पे जब हम आते हैं, तो हम एंटर्टेन करने के लिए आते हैं, अट दी एंड अब दे तो स्टेज पे आया करें, अपने दिल से इंजॉई करें, आगे जितने भी आपके एपिसोड्स होंगी, रिमेंबर, आप मेंसे एक जीतेगा, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि सब के सब वापिस, अपनी उन मॉमेंट्स के साथ, पॉजिटिव आटिटूड के साथ जाएं, कि जो पाकिसान आइडल के इस स्टेज पे आपने गुजारी, जब के लिए तालियां बजी, सीटियां पड़ी, लोगों ने वोट किया, उसको अपने साथ लेके सारी जिन्दगी रखते हैं,